Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. जब लगातार प्लांट से रिलेटेड वीडियोस आती रहती हैं तो हमारे Squirrel लवर्स परेशान हो जाते हैं। फिर उनके कमेंट्स आते हैं कि आप Squirrel पर भी एक वीडियो जल्दी शेयर कीजिए, उनको देखना अच्छा लगता है हमारी गिलहरियों को। तो जो हमारे न्यू व्यूअर्स हैं उन्हें बता दें कि ये गिलहरी हमने पाली हुई नहीं है, यानी कि ये हमारे घर में नहीं रहती हैं, ये बाहर पेड़ों पर ही रहती हैं। हम बस इनको दाना और पानी देते हैं, फिर ये दाना पानी खाकर चली जाती हैं। तो बहुत दिन हो गए थे इनकी कोई वीडियो हमने शेयर नहीं की थी। तो अभी तक हम इनको मूंगफली दे रहे थे क्योंकि सर्दियां चल रही थी और अब गर्मियां शुरू हो गई हैं, तो मूंगफली गर्म होती हैं तो हम इनको मूंगफली देना अब बंद कर रहे हैं और वापस से जो खरबूजे के बीज होते हैं उन पर ही आ गए हैं हम और उन्हें देना शुरू कर दिया है। तो इनको जो है मूंगफली खाना अच्छा लगता था क्योंकि मूंगफली का एक दाना ले जाकर ये पेड़ पर बैठकर खा लेती थी, फिर आती थी। खरबूजे के जो बीज होते हैं उसमें काफ़ी परेशानी होती है इनको, क्योंकि वो वहीं बैठकर खाने होते हैं। छोटे-छोटे से बीज होते हैं तो वो वहीं बैठकर छील कर इनको खाने होते हैं। कभी भी बिना छिले सीड आप इनको ना दें, इनको छील कर खाने में अच्छे लगते हैं सीड्स, तो बिना छिले हुए खरबूजे के बीज, काशी फल के तरबूज के बीज आप इनको दे सकते हैं। तो देखिए इनके अलग-अलग स्टाइल हैं खाने के। जो हमारा पिंगू और टिंगू है वो तो अक्सर आते जाते रहते हैं, लेकिन अब बहुत सारी नई गिलहरियों ने भी आना शुरू किया है। तो वो नई गिलहरियाँ क्या करती हैं, थोड़ा सा डरती हैं, लेकिन अब धीरे-धीरे उनकी भी आदत हो गई है, उन्हें पता चल गया है कि यहाँ पर ही दाना मिलने वाला है, तो वो आती हैं और ज़रा सा आहट होती है तो भाग भी जाती हैं। लेकिन हम फिर क्या करते हैं, थोड़ा आदत बनाने के लिए वो जो दाने हैं उनको डालकर हम छोड़ देते हैं और जब उन्हें भूख लगती है तब वो अपने आप आकर खा जाती हैं। अब देखिए ये शाम के समय आया है भागा हुआ। तो जब इनके सोने का समय हो रहा होता है, यानी कि घोंसले में जाने का समय हो रहा होता है, तब जब ये भूखे होते हैं, शाम को इन्हें कुछ नहीं मिला होता, तब ये एक बार यहाँ का चक्कर काट कर ज़रूर जाते हैं। और हम तो शाम को प्लांट्स में पानी देते ही हैं अपने, तो हम वहाँ पर होते हैं तो हम तुरंत इनको दाना देते हैं। तो अभी तक तो मूंगफली ही चल रही थी, अब खरबूजे के बीज शुरू हो चुके हैं। तो एकदम जल्दी जल्दी आएंगे क्योंकि जैसे ही सूरज अस्त होता है ये अपने घर में चले जाते हैं। तो एकदम भागे भागे दौड़ते हुए आएंगे, जल्दी से एक दो दाने खाएंगे और ये भाग जाएंगे। फिर सुबह को इनकी दिनचर्या सुबह से शुरू हो जाती है। तो ऐसे ही गार्डन का काम करते समय कभी रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, कभी पानी दे रहे होते हैं प्लांट्स में, तो ये आ जाते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान इन पर भी चला जाता है और बहुत अच्छा लगता है। छोटे-छोटे फ्रेंड्स हैं ये, तो अच्छा दिल बहल जाता है इनसे, बहुत प्यारे हैं ये। तो देखिए ऐसे ही अचानक जैसे आप छत पर आते हैं तो कभी-कभी ये इंतज़ार करते हुए भी मिल जाते हैं और एकदम से भागकर गमले के पीछे छुप जाते हैं। जैसे अगर कोई नई गिलहरी है तो वो एकदम भागकर गमलों के पीछे छुप जाएगी और फिर उसे लगेगा कि अरे अब ये दाना देंगी, तो अब ये देखिए बाहर निकल कर आ जाती है। जो बड़े पक्षी होते हैं, कौए या चील वगैरह, इनसे ये डरते हैं क्योंकि कभी-कभी वो उनको परेशान कर देती हैं। जो चिड़िया होती हैं, कौए होते हैं, चील होती है, वो इनको परेशान कर देती हैं, इसलिए ये काफ़ी छुप कर रहते हैं। तो देखिए खरबूजे के बीज शुरू हो चुके हैं और ये मिस्टर ऐसे ही आते हैं भागकर और इन्हें शुरू में थोड़ा इनको विश्वास जीतने के लिए एक दो सीड नीचे डालने होते हैं, अगर नई गिलहरी होती है कोई तो। और फिर इसे पता चल जाता है कि दाना यहीं पर मिलेगा तो बस ऐसे ही आ जाता है। पानी ज़रूर रखिए, क्योंकि गिलहरी क्या करती है, थोड़ा सा खाना खाने के बाद पानी जाकर पीती है, क्योंकि उसको वो मुंह में गलाना होता है जो उसका खाना होता है। तो देखिए ऐसे ही चलता रहता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इसके लिए समय भी चाहिए। थोड़ा सा इनके साथ आप जब बैठेंगे तो समय तो वेस्ट होगा ही, लेकिन ये समय बहुत कीमती होता है, तो इन जैसे प्राणियों के साथ बिताना काफ़ी अच्छा लगता है। तो ज़्यादातर जानकारी जैसे कि इनके दाना खाने को लेकर है, कोई आपको बच्चा मिलता है उसके बारे में हमने शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो हमारे काफ़ी व्यूअर्स के कमेंट्स कमेंट्स आ रहे थे कि प्लीज़ एक वीडियो शेयर कीजिए Squirrel पर, तो हमने सोचा चलिए शेयर कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से ये आते हैं, दाना खाते हैं, पानी पीते हैं और वापस अपने घर में चले जाते हैं। तो अभी क्या है, गर्मियाँ शुरुआत हो रही है, तो जो हमारे प्लांट्स लवर हैं तो वो क्या करें, इस समय आप गर्मियों के सीड्स ग्रो कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, तो हम उसका जल्दी से जल्दी आंसर करेंगे। और इस समय क्या है, विंटर फ्लावर्स जो हैं उनमें सीड्स भी बन रहे हैं, तो सीड्स कलेक्ट करने की वीडियोस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगी। और कोई स्पेशल plant के बारे में अगर चाहिए, जो सीजनल plant के सीड्स आप कैसे कलेक्ट करें, तो हमें आप बताइएगा, हम ज़रूर शेयर करेंगे। तो देखिए इस तरह से इनका पेट भर जाता है और जब इन्हें कोई ख़तरा महसूस होता है तो एकदम ऊपर से नीचे एकदम कूद कर इस तरह से भाग जाते हैं अपने घर में। तो हमारे घर के बाहर एक सीरस का पेड़ भी लगा हुआ है, जो कि उसकी पत्तियां तो सभी झड़ चुकी हैं सर्दियों में, अब न्यू ग्रोथ होगी स्प्रिंग सीजन में। तो इसमें क्या है, फलियां काफ़ी सारी आती हैं और बहुत सारे पक्षी इनको खाते हैं इन फलियों को। और ये फलियां काफ़ी हार्ड होती हैं, हार्ड से मतलब ये एकदम से झड़ती नहीं हैं, जो इनकी टहनी होती है वो काफ़ी पक्के से इसको पकड़ कर रखती है पेड़ को। तो इनमें से देखिए ये एक तोता, तोते बहुत आते हैं और इस पे बहुत सारे हमिंग बर्ड्स भी आती हैं छोटी-छोटी, और चील कौए सब इस पे जितने भी हैं ये सब इसके जो सीड्स हैं वो खाते हैं। तो इस तरह से पक्षियों का आना जाना और ये गिलहरी वगैरह का आना जाना हमारे यहाँ लगा रहता है और इस तरह की वीडियोज़ ही हम आपसे शेयर करते रहते हैं। तो अगर कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिए, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you.